ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती आज 11 जून 2023 बाबा के महावाक्य निश्चे बुद्धी की निशानिया निश्चत विजई और सदा निश्चिंत इस्थिती का अनुभव आज सर्व बच्चों के रक्षक और सिक्षक बाप दादा अपने सभी भ्रहमण बच्चों के फाउंडेशन को देख रहे हैं ये तो सभी जानते हो कि वर्तमान स्रेष्ट जीवन का फाउंडेशन निश्चय है जितना निश्चय रूपी फाउंडेशन पक्का है उतना ही आदी से अब तक सहज योगी, निर्मल स्वभाव, सुभावना की व्रत्ती और आत्मिक द्रस्टी सदा नेचुरल रूप में अनुभव होती है हर समय चलन और चहरे से उनकी जलक अनुभव होती है क्योंकि ब्रामड जीवन में सिर्फ जानना ही नहीं कि मैं ये हूँ और बाप ये है लेकिन जानने का अर्थ है जो जानते हैं वो मानना और चलना बाप दादा देख रहे थे कि जो भी बच्चे अपने को ब्रामड कहलाते हैं वो सभी ये फलक से कहते हैं कि हम निश्चय बुद्धी हैं तो बाप दादा सभी निश्चय बुद्धी बच्चों से पूछते हैं जब आप सभी कहते हो कि हम निश्चय बुद्धी विजई हैं तो कभी विजई कभी हार क्यों होती है? जब कभी कभी थोड़ी हलचल होती है तो क्या उस समय निश्चय खत्म हो जाता है? जब निश्चय बुद्धी सदा हो तो विजई सदा हो कि बीच बीच में घुटका और जुटका होता है निश्चय का फाउंडेंसन चारों ओर से मजबूत है या चारों ओर के बजाय कभी एक ओर कभी दो ओर धीले हो जाते है कोई भी चीज को मजबूत किया जाता है तो चारों ओर से टाइट किया जाता है न अगर एक साइड भी थोड़ा सा हलचल वाला हो तो हिलेगा न तो चारों प्रकार का निश्चय अर्थात बाप में आप में ड्रामा में और ब्रहमण परिवार में निश्चय ये चार ही तरफ के निश्चय हो निश्चय को जानना नहीं है लेकिन मानकर चलना है अगर जानते हैं लेकिन चलते नहीं हैं तो विजए डगमग होती है जिस समय विजए हलचल में आती है तो चेक करना कि चारों तरफ से कौन सा तरफ हलचल में है बाप दादा देखते हैं कि कई बच्चों को बाप मैं पूरा निश्चे है इसमें पास है लेकिन अपने आप मैं जो निश्चे चाहिए उसमें अंतर पड़ जाता है जानते भी हैं कहते भी हैं कि मैं ये हूँ मैं ये हूँ लेकिन जो जानते हैं, मानते हैं वो स्वरूप में, चलन में, कर्म में हो इसमें ही अंतर पर जाता है एक तरफ सोचते हैं कि मैं मास्टर सर्वशक्ति मान हूँ विश्व कल्यार कारी हूँ दूसरे तरफ छोटी से परिस्थिती पर विजय नहीं प्राप्त कर सकते तो क्या ये निश्चय है कि सिर्फ जानना है लेकिन मान कर चलना नहीं कहते वास सोचते हैं कि मैं विश्व कल्यार कारी हूँ लेकिन विश्व को तो छोड़ो स्वय कल्यार में भी कमजोर होते हैं अगर उस समय उन्हों को उन्हों उन्हें कहो कि क्या स्वयम को परिवर्थन कर स्वय कल्यार कारी नहीं बन सकते तो जवाब देते हैं कि हैं तो विश्व कल्यार कारी लेकिन स्वयम कल्यार बहुत मुश्किल है ये बात बदलना मुश्किल है तो विश्व कल्यारकारी कहेंगे या कमजोर तो स्वैम में परिवर्तन, परिस्तिती प्रमाड, समय प्रमाड, सम्मंद संपर्क प्रमाड निश्चय स्वरूप में आए ऐसे निश्चय बुद्धी की विजय हुई पड़ी है जैसे सभी को ये पक्का निश्चय है कि मैं स्रेष्ट आत्मा हूँ इसके लिए कोई दुनिया के वेग्यानिक भी आपको हिलाने की कोशिश करें कि आत्मा नहीं सरीर हो तो मानेंगे नहीं और ही उसको मनाएंगे तो जैसे ये पक्का है कि मैं सरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ और कौन सी आत्मा हूँ ये भी पक्का है ऐसे निश्चय बुद्धी की विजय भी इतनी निश्चित है हार असंभव है और विजय निश्चित है और ये भी निस्चित है कि बाते भी अंत तक आनी है लेकिन उसमें विज़ई बनने के लिए एक ही समय पर चारों ही तरफ का निस्चित निस्चय पक्का चाहिए तीन में निस्चय है और एक में नहीं है तो विजय निश्चित नहीं है लेकिन मेहनत से विजय होगी निश्चित विजय वाले को मेहनत नहीं करनी पड़ेगी कई बार कई कहते हैं बाप दादा तो बहुत अच्छा वो तो पक्का है कि बाप है और हम बच्चे हैं हमारा बाप से ही संबन्ध है लेकिन दैवी परिवार में खिटगिट होती है उसमें निस्चे डगमग हो जाता है इसलिए परिवार को छोड़ परिवार को छोड़ देते हैं हलका कर देते हैं तो एक साइट धीला हो गया न बिना परिवार के माला में कैसे आएंगे माला कब करती हैं जब दाना दाने से मिलता है और एक ही धागे में प्रोय हुए होते हैं अगर अलग-अलग धागे में अलग-अलग दाना हो तो उसको माला नहीं कहेंगे तो परिवार है माला अगर परिवार को छोड़कर तीन निश्चे पक्के हो पक्के हैं तो भी विजय निश्चित नहीं है चलो परिवार की खिटिकिट से किनारा कर लो बाप का सहारा हो परिवार का किनारा हो तो चलेगा काम तो बाप से है या भाईयों से है बाप से काम है वर्सा बाप से मिलना है भाई बेनों से क्या मिलेगा लेकिन ब्रामर जीवन में यही नियारापन है कि धर्म और राज दोनों की स्थापना होती है सिर्फ धर्म की नहीं और धर्म पिताएं सिर्फ धर्म की स्थापना करते हैं बाप की विशेष्टा है धर्म और राज्य की स्थापना करना तो राज्य में एक राजा क्या करेगा? बहुत अच्छा तक्त भी हो, ताज भी हो, क्या करेगा? राजधानी भी चाहिए ना? तो राजधानी अर्थात ब्रामड परिवार से राज परिवार इसलिए ब्रामड परिवार में हर परिस्थिती में निश्च बुद्धी तब राज भाग में भी सदा राज यदिकारी होंगे तो ऐसे नहीं समझना कोई बात नहीं परिवार से नहीं बनती है बाप से तो बनती है ड्रामा अगर भूल जाता है तो बाप तो याद रहता ही है लेकिन कोई भी कमजोरी एक ही समय पर होती है स्वे मिस्थती अर्थात स्वे निश्चे भी अगर कमजोर होता है तो विजय निश्चित के बजाए हलचल में आ जाती है तो बाप दादा निश्चे के फाउंडेंशन को चेक कर रहे थे क्या देखा? सदा चार ही प्रकार का निश्चे एक समय पर साथ नहीं रहता कभी रहता कभी हिलता इसलिए सदा विजय का अनुभव नहीं कर पाते हैं फिर सोचते हैं होना तो ये चाहिए लेकिन पता नहीं क्यों नहीं हुआ किया तो बहुत मेनत, सोचा तो बहुत अच्छा लेकिन सोचना और होना इसमें अंतर पर जाता है इसका अर्थ ही है कि निश्चे के चारों तरफ मजबूत नहीं है और हसी की बात तो यह है कि ड्रामा भी कह रहे हैं है तो ड्रामा, है तो ड्रामा, लेकिन अच्छी तरह से हिल भी रहे हैं, अभी संकल्प में हिलते, कभी बोल तक भी हिल जाते, कभी कर्म तक भी आ जाते, उस समय क्या लगता होगा, द्रश्च शामने लाओ, ड्रामा ड्रामा भी कह रहे हैं और हिल डूल भी रहे हैं, लेकिन निश्चय बुद्धी की निशानी है निश्चित विजय अगर विधी ठीक है तो सिध्धी प्राप्त ना हो ये हो नहीं सकता तो जब भी कोई भी कारे में विजय प्राप्त नहीं होती है तो समझ लो कि निश्चय की कमी है चार और चेक करो एक और नहीं और बात निश्चय बुद्धी की निशानी जैसे निश्चित विजय है वैसे निश्चिंत होगे कोई भी व्यर्थ चिंतन आ नहीं सकता सिवाई सुब चिंतन के व्यर्थ का नाम निशान नहीं होगा ऐसे नहीं व्यर्थ आया भगाया निस्चर बुद्धी के आगे व्यर्थ आ नहीं सकता क्योंकि क्यों क्या और कैसे ये व्यर्थ होता है जब ड्रामा के राज को जानते हैं आदी मद्य अंत को जानने वाले हैं तो जो ड्रामा के आदी मद्य अंत को जानने वाले हैं वो छोटी सी बात के आदी मद्य अंत को नहीं जान सकते न जानने के कारण क्यों क्या कैसे ऐसे ये व्यर्थ संकल्प चलते हैं अगर ड्रामा में अटल निश्चे है, नौलेज़ फुल भी है, पावर फुल भी है तो व्यर्थ संकल्प हिलाने की ही हिम्मत भी नहीं रख सकते परंतु जब हिलते हैं तो सोचते हैं पता नहीं क्या हो गया तो बाप दादा हसते हैं कि ड्रामा के आदी मद्यांत को जान लिया अपने 84 जन्म को जान लिया और एक बात को नहीं जानते बड़े होसियार हो, होशियारी दिखाते हो ना समय प्रती समय कल्प व्रक्ष के सभी पत्तों को जानते हो की नहीं सभी व्रक्ष के फाउंडेंशन में बैठे हो या साथ आठ बैठे हो तो जड में बैठे हुए व्रक्ष को जानते हो, पत्ते पत्ते को जानते हो और ये पता नहीं कैसे तो निश्चे की निशानिया निश्चिंत इस्ति इसका अनुभव करो होगा नहीं होगा क्या होगा कर तो रहे हैं देखें क्या होता है इसको निश्चिंत नहीं कहेंगे और फिर बाप के आगे ही फरयाद करते हैं आप मददगार होना आप रक्षक होना आप ये होना आप ये होना फरयाद करना अर्थात अधिकार गवाना अधिकारी फरयाद नहीं करेंगे ये कर लो ना ये हो जाएगा ना तो निश्चय बुद्धी अर्थात निश्चिन तो ये है practical निशानिया अपने आप में चेक करो ऐसे अलबेले नहीं रह जाना हम तो हैं ही निश्चे बुद्धी कौन सा निश्चे कमजोर है वो चेक करो और चेंज करो सिर्फ चेक नहीं करना बाप दादा ने कहा था ना चेकर के साथ मेकर भी हो सिर्फ चेकर नहीं चेक करने का अर्थ ही है सेकेंड में चेंज होना और लेकिन चेक करो और चेंज नहीं करो तो बहुत काल से स्वयम में दिर्शित के संसकार पक्के होते जाएंगे और जो बहुत काल के संसकार हैं वही अंत में अवस्य सामना करते रहेंगे कोई सोचे अंत में तो मैं सिवाय बाप के और कुछ नहीं सोचूंगा लेकिन हो नहीं सकता बहुत काल का अभ्यास चाहिए नहीं तो एक सेकंड सोचेंगे सिवबावा, सिवबावा, सिवबावा और दूसरे सेकंड माया कहेगी नहीं तुम्हारे में शक्ती नहीं है तुम होई कमजोर तो युद्ध चलती रहेगी यदि निश्चित नहीं होंगे तो ब्रामर जीवन के अंतकाल का जो लक्षे वर्णन करते हो वो सहज कैसे होगा और अगर अंतक ये व्यर्थ संकल्प होंगे तो वही भूतों के यमदूतों के रूप में आएंगे और कोई यमदूत नहीं आते हैं ये व्यर्थ संकल्प अपनी कमजोरियां यही यमदूत के रूप में आते हैं यमदूत क्या करते हैं दराते हैं और दूसरों के लिए कहें विमान में जाएंगे, अर्थात उड़ती कला से पार हो जाएंगे, कोई विमान आदी नहीं है, लेकिन उड़ती कला का अनभव है, इसलिए पहले से ही चेक करके चेंज करो, कब तक करेंगे, बाप दादा को खुश तो कर देते हैं, करेंगे, प्रतिग्या भी लिख देते है लेकिन वो कागस तक रहती है या जीवन तक, अच्छा आज मदबन निवासियों का भी टर्ण है, मदबन वालों से तो विशेस बाप दादा का सने है, सबसे है लेकिन फिर भी थोड़ा सा विशेस मदबन निवासियों से है, क्योंकि निमित हैं, फिर भी देखो आप आते हैं, खातिरी तो ठीक करते हैं न, मदुबन वाले खातिरी करने में पास हैं न, महमान निवाजी करना ही महानता है, जिसको महमान निवाजी करना आता है, वो महान हो ही जाता है सिर्फ खाने पीने से नहीं लेकिन दिल के सनेह की महमान निवाजी वो सबसे स्रेश्ट है चाहे पिकने कितनी भी करा लो लेकिन दिल का सनेह नहीं मिला तो कहेंगे कुछ नहीं मिला तो मधुबन वाले दिल के सनेह सहित महमान निवाजी करते हैं करते होना कि कोई नीचे उपर करेंगे तो कहेंगे बाप दादा ने ऐसे ही कहा ऐसे नहीं करना स्ने के सागर के बच्चे होना कब तक स्ने देंगे नहीं गागर के बच्चे नहीं सागर के बच्चे पेहद सब के पास स्ने का स्टोक है न माताओं के पास भी है कुमारियों के पास भी है पांडवों के पास भी है सागर है या थोड़ा है तो कभी क्रोध तो नहीं करते होंगे न जब सने के सागर है तो क्रोध कहां से आया किसके संसकारों को जानकर सेटिस्फाइ करते हो न चाहे वो wrong है लेकिन आप तो knowledgeable हो आप तो जानते हो कि ये क्या है लेकिन उस समय क्या कहते है इसने ऐसे किया ना इसलिए हमने भी किया wrong से wrong हो गया तो क्या कमाल की उसने wrong किया और आपने उसका respond भी wrong भी दिया कई कहते हैं नकरोद एक बारी करते हैं तो कुछ नहीं होता बार बार करता रहता हूं करता रहते हैं तो जानते हो कि जिसका स्वभाव ही क्रोद का है तो वो क्रोद नहीं करेगा तो क्या करेगा उसका काम है क्रोद करना और आपका काम है सनेह देना या क्रोध करना वो दस बारी करे तो आप एक बारी जवाब देंगे ना नहीं देंगे तो वो बीस बारी करेगा फिर क्या करेंगे तो इतनी सहन शक्ती है या उसने दस किया आपने आधा किया कोई हर्जा नहीं उसने जूट बोला आपने क्रोध किया तो क्या ठीक हुआ फिर बड़े बहादुरी से कहते हैं जूट बोलाना इसलिए क्रोध आ गया लेकिन जूट बोलना तो अच्छा नहीं लगा और क्रोध करना अच्छा है तो सने के सागर के मास्टर सने के सागर मास्टर सनेह के सागर के नयन चैन व्रती द्रस्टी में जराभी और कोई भाव नहीं आ सकता यदि थोड़ा थोड़ा जोस आ गया तो क्या आप तो क्या उसको सनेह का सागर कहेंगे कि लोटा है चाए कुछ भी हो जाए सारी दुनिया क्यों नहीं आप पर क्रोध करें लेकिन मास्टर सनेह के सागर दुनिया की परवा नहीं करेंगे बे परवा बादसा हो जो परवा थी वो पा लिया अभी इन व्यर्थ बातों से बे परवा बादसा चेकिंग की परवा करो चेंज होने की परवा करो लेकिन व्यार्थ में परवा कर सकते हो कि बच्चा, पोत्रा, धोत्रा, धोत्री थोड़ा सा क्रोध करेगा, थोड़ा सा नीचे उपर करेगा तो सने के बजा आए और भावना भी आ जाएगी दफ्तर में जाएंगे, बिजनेस में जाएंगे, नौकर जैसा मिल जाएगा नौकर ऐसा मिल जाएगा, वायू मंडल ऐसा मिल जाएगा लेकिन व्यार्थ से बेपरवा बादशा, समर्थ में बेपरवा नहीं होना कई उल्टा भी उठा लेते हैं जा मर्यादा होगी वहां कहेंगे बाप दादा ने कहा ना कि बेपरवा बादश्टा बन जाओ लेकिन मर्यादाओं में बेपरवा नहीं आपका टाइटल है मर्यादा पुरुशोतम ये मर्यादाओं ही ब्रहमण जीवन के कदम है अगर कदम पर कदम नहीं रखा तो मंजिल कैसे मिलेगी ब्रहमा बाप के कदम पर कदम रखो तो ये मर्यादाओं ही कदम है अगर इस कदम में थोड़ा भी नीचे उपर होते हो तो मंजिल से दूर हो जाते हो और फिर मेहनत करनी पड़ती है और बाप दादा को मेहनत अच्छी नहीं लगती कहते हैं सहज योगी और करते हैं मेहनत तो अच्छा लगता है क्या? अच्छा बाप दादा ने ड्रिल कराई चारो और के सर्व निश्च बुद्धी स्रेश्ट आत्माए सदा निश्चित विजई आत्माए सदा निश्चिंत आत्माए सदा स्रेश्ट विदी द्वारा व्रद्धी करने के निमित बनने वाली विशेश आत्माए सदा एक बाप एक बल एक भरोसे में अचल अडोल रहने वाले समीप आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग नमस्ते बरदान है दिल के स्ने और सम्मंद के आधार पर समीपता का अनभव करने वाले निरंतर योगी भव ब्रामर्व आत्माओं में कोई दिल के स्ने सम्मंद से याद करते हैं और कोई दिमाग अर्थात नौलेच के आधार पर सम्मंद को अनभव करने का बार बार प्रयत्न करते हैं जहां दिल का सने और सम्मंद आती है प्यारा अर्थात समीप है वहां याद भूलना मुश्किल है जैसे सरीर के अंदर नस-नस में बलड समाया हुआ है ऐसे आत्मा में निस्पल अर्थात हर पल याद समाई हुई है इसको कहते हैं दिल के सने संपन निरंतर याद स्लोगन है निस्वार्थ और निर्विकल इस्थती से सेवा करो तब सफलता मिलेगी अच्छा ओम शांती ओम शांती ओम शांती